हेलो दोस्तों, बिहार में परीक्षाओं को लेकर बहुत बड़ा निर्णय लिया गया है। तो चलिए नया नोटिस देख लीजिए क्या कुछ नोटिस में दिया हुआ है। अभी Bihar Police चौरासी सौ पंद्रह पोस्ट का physical होना बाकी है। bihar fireman, उत्पाद सिपाही, ये सब का exam date भी निर्धारित है। तो क्या परीक्षा होगी या नहीं, BPSC CDPO exam date के बारे में भी आप लोगों को बताएंगे। तो चलिए सबसे पहले आप ऑफिशियल नोटिस देख लीजिए और साथ में Bihar Police नई भर्ती का आप लोग वेट कर रहे हैं, तो जो पुरानी भर्ती है उसी पर यहाँ पर नई भर्ती भी डिपेंड है। तो कब दी जाएगी नई भर्ती, इसके बारे में भी आप लोगों को बताएंगे। बिहार में बढ़ते कोरोना के मामलों को देखते हुए बिहार सरकार गृह विभाग की ओर से 4 जनवरी को बिहार में बहुत सारे पाबंदी लगाया गया है। फिर इस नोटिस में संशोधन भी किया गया, तो संशोधित नोटिस भी आप लोगों को दिखाएंगे, फिर परीक्षा के बारे में भी आप लोगों को बताएंगे। तो यहाँ पर आप देखिएगा 4 जनवरी 2022 का यह नोटिस है और इसमें जो है यहाँ पर रोक जो लगाया गया, बहुत सारी चीज़ों को बंद भी किया गया और कुछ चीज़ों को कंडीशन के साथ खोला भी गया है, जिसमें सरकारी और गैर सरकारी कार्यालय है 50% उपस्थिति के साथ खुल सकेंगे, बाकी यहाँ पर अपवाद में दिया हुआ है। और यहाँ पर देखिएगा सभी दुकान प्रतिष्ठान का जो कंडीशन है यहाँ पर रात्रि 8 बजे तक खुल सकेंगे और नाइट कर्फ्यू भी लगाया गया है। शिक्षण संस्थान से संबंधित तीसरे नंबर पॉइंट में प्री स्कूल से 8वीं कक्षा तक, यानी पहली क्लास से लेकर के 8वीं क्लास तक का स्कूल को बंद कर दिया गया था। और फिर इसमें संशोधन भी किया गया, तो आगे संशोधित नोटिस देखिएगा, फिर आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। और 9वीं क्लास से लेकर के ऊपर तक का जो भी स्कूल कॉलेज है इसको बंद नहीं किया गया। 9वीं, 10वीं, 11वीं, 12वीं ये सब 50% उपस्थिति के साथ खुलने का परमिशन दिया गया था। ये जो नोटिस है 4 जनवरी का। फिर इसमें संशोधन किया गया है और सभी धार्मिक स्थल ये सबको बंद कर दिया गया है। जिम हो गया, सिनेमा हॉल, शॉपिंग मॉल, ये सबको बंद कर दिया गया। तो अब चलिए न्यू अपडेटेड नोटिस देख लीजिए, फिर आपको सब कुछ क्लियर समझ में आ जाएगा। अब इस संशोधित नोटिस को देख लीजिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं बिहार सरकार गृह विभाग आदेश, यह आदेश दिया गया है। इसके बाद है राज्य में कोरोना महामारी के प्रसार को रोकने हेतु विभागीय आदेश ज्ञापांक नंबर है 38 और डेट है 4 जनवरी 2022। तो राज्य सरकार की ओर से कोरोना को रोकथाम के लिए नया गाइडलाइंस 4 जनवरी 2022 को जारी किया गया है और यह गाइडलाइंस जो प्रभावी रहेगा 15 दिनों के लिए, 6 तारीख से लेकर के 21 जनवरी 2022 तक। इसी के बारे में यहाँ पर है। और इसमें जो संशोधन किया गया यहाँ पर देखिएगा पहले नंबर पॉइंट में पहले भी था सरकारी और गैर सरकारी कार्यालय 50% उपस्थिति के साथ खुल सकेंगे, तो इसमें भी सेम ही कंडीशन है। बस यहाँ पर अपवाद में निर्वाचन विभाग से संबंधित नया यहाँ पर डिसीजन है। निर्वाचन विभाग की अत्यावश्यक गतिविधियों से संबंधित कार्यालय यथावत कार्य करेंगे, यानी जिस तरह से पहले था उसी तरह से सेम खुलेंगे। निर्वाचन विभाग को यहाँ पर नया जोड़ा गया है। बाकी यहाँ पर शेष शर्तें सेम ही रहेगा। और यहाँ पर नीचे में देख लीजिए शिक्षण संस्थान से संबंधित दूसरा यहाँ पर है बिहार सरकार गृह विभाग आदेश, यहाँ पर देख सकते हैं, डेट भी देख सकते हैं।
और इसके बाद दूसरे नंबर पॉइंट में है एतद द्वारा उक्त आदेश की कंडिका तीन कंडिका तीन जो है शिक्षण संस्थान से संबंधित है तो इसमें संशोधित किया जाता है। इसके बाद यहाँ पर है सभी विद्यालय, महाविद्यालय, शिक्षण प्रशिक्षण, कोचिंग संस्थान, उनके छात्रावास सहित तत्काल प्रभाव से बंद रहेंगे, यानी तत्काल यहाँ पर बंद कर दिया गया है। पहले क्या था कि एक से आठ तक कक्षा को बंद किया गया था और इससे ऊपर नौवीं से लेकर के कॉलेज हो गया, सभी को पचास प्रतिशत कंडीशन के साथ दिया गया था खुलने का कि पचास प्रतिशत के साथ कंडीशन के साथ खुल सकेंगे कोचिंग संस्थान भी। अब यहाँ पर नया ऑर्डर में कोचिंग संस्थान के साथ साथ जो भी सरकारी हो गया, प्राइवेट हो गया, कॉलेज, स्कूल सभी को बंद कर दिया गया, छात्रावास को भी बंद कर दिया गया। यानी जो भी स्टूडेंट हॉस्टल में रह रहे हैं, सरकारी हॉस्टल में या फिर प्राइवेट हॉस्टल में, तो उसे खाली करना पड़ेगा। और परंतु उनके कार्यालय सिर्फ ऑफिस को पचास प्रतिशत उपस्थिति के साथ परमिशन है और ऑनलाइन शिक्षण कार्य संचालित किए जा सकेंगे। तो ऑफिस इसलिए यहाँ पर खुलने का परमिशन दिया गया। बहुत सारे कोचिंग संस्थान में ऑफिस के माध्यम से ऑनलाइन क्लास ली जाती है, तो इसलिए यहाँ पर पचास प्रतिशत उपस्थिति के साथ ऑफिस खुलने का परमिशन दिया गया है। अब आपके मन में यहाँ पर डाउट ये होगा कि कोचिंग संस्थान, स्कूल, कॉलेज बंद कर दिया गया तो क्या परीक्षा ली जाएगी या नहीं। तो परीक्षा के बारे में यहाँ पर नीचे में बताया गया है। यहाँ पर देखिएगा तो केंद्र तथा राज्य के आयोग द्वारा आयोजित नियोजन संबंधित परीक्षा तथा विभिन्न विद्यालय बोर्डों द्वारा आयोजित परीक्षा संचालित की जा सकेंगी, यानी परीक्षा पर कोई भी रोक नहीं लगाया गया। इसके बाद यहाँ पर अपवाद में पुलिस एवं होमगार्ड के प्रशिक्षण संस्थान, तभी Bihar Police ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी पोस्ट का ट्रेनिंग चल रहा है, तो उस ट्रेनिंग पर कोई भी रोक नहीं है। साथ ही अभी जो दरोगा नया सेलेक्ट हुए चौबीस सौ छियालीस, तो उसका भी ट्रेनिंग शुरू किया जाएगा, तो ये सब ट्रेनिंग पर रोक नहीं लगाया गया है। इसके बाद होमगार्ड प्रशिक्षण हो गया, चिकित्सा संबंधित शिक्षण प्रशिक्षण संस्थान छात्रावास सहित खुले रहेंगे, यानी जो भी यहाँ पर जरूरी चीज़ें हैं जैसे पुलिस से संबंधित हो गया, डॉक्टर का ट्रेनिंग हो गया, ये सब पर रोक नहीं लगाया गया है। अन्य सरकारी प्रशिक्षण संस्थानों के बंद संचालित किए जाने के संबंध में संबंधित विभागाध्यक्ष द्वारा समुचित निर्णय लिया जाएगा। तो बाकी अन्य विभागों पर भी छोड़ दिया गया है। और यहाँ पर देखिएगा तो मुख्य सचिव अभी नए में बने हैं आमिर सुबहानी जी, तो आमिर सुबहानी जी का यहाँ पर सिग्नेचर है छः जनवरी 2022 का। अब आपके मन में सबसे बड़ा डाउट होगा कि अभी Bihar Police का जो physical होना बाकी है चौरासी सौ पंद्रह का, तो physical लिया जाएगा या नहीं। गवर्नमेंट ऑर्डर की बात करें तो सरकार के ऑर्डर के अकॉर्डिंग यहाँ पर कोई भी रोक नहीं है। स्पष्ट यहाँ पर लिखा हुआ है राज्य के आयोग द्वारा आयोजित नियोजन संबंधित परीक्षा और विभिन्न विद्यालय बोर्डों द्वारा आयोजित परीक्षा संचालित की जा सकेंगी। दसवीं बारहवीं का जो बोर्ड एग्जाम है उस पर भी कोई भी रोक नहीं लगाया गया, यानी बोर्ड परीक्षा भी ली जाएगी। अब ये सब चीज़ें जो डिपेंड करेगा आगे की जो स्थिति रहेगा उस अकॉर्डिंग। अगर स्थिति खराब होता है तो यहाँ पर परीक्षा में रोक लग सकता है। अगर जिस अकॉर्डिंग अभी स्थिति है, अगर उसी के अकॉर्डिंग स्थिति रहता है, चौरासी सौ पंद्रह का जो physical है अट्ठाईस जनवरी से निर्धारित physical ले लिया जाएगा। और ये डिपेंड यहाँ पर मेन रूप से सी एस बी सी पर है।
सरकार की ओर से, गवर्नमेंट की ओर से कोई रोक नहीं लगाएगा। अब आयोग पर डिपेंड, आयोग लेना चाहेगा तो ले सकता है, नहीं तो नहीं भी ले सकता है। तो ज़्यादा उम्मीद है कि ले लिया जाएगा, क्योंकि सरकार की ओर से तो कोई रोक लगाया नहीं गया है। और आपके लिए भी बेस्ट रहेगा कि अगर physical ले लिया जाता है अट्ठाईस जनवरी से तो पूरा फरवरी चलेगा और मार्च सेकेंड वीक तक चलेगा, तो सेकेंड वीक में कंप्लीट हो जाएगा। फिर से डेढ़ से दो महीने में यानी मई में इसका फाइनल रिजल्ट आ जाएगा। इसके बाद अगले महीने से आप लोगों का ज्वाइनिंग भी हो जाएगा और जल्द से जल्द आप लोगों को नौकरी भी मिल जाएगा। अगर नहीं लिया जाता है तो फिर इसमें तीन से चार महीने देरी हो जाएगा। स्थिति तो अभी पूरी तरह से सामान्य होगा नहीं, ऐसा नहीं है कि फरवरी लास्ट या फिर मार्च में स्थिति सामान्य हो जाएगा। अगर शुरू भी किया जाता है, अगर स्थगित किया जाता है तो फिर मार्च लास्ट से नहीं तो अप्रैल फर्स्ट वीक से ही शुरू किया जाएगा। तो लगभग तीन महीने इसमें देरी हो जाएगा। और जो नई भर्ती आने वाली है 2022 में, उस भर्ती पर भी इफेक्ट पड़ेगा। जो पुरानी भर्ती है जब कंप्लीट होगा तभी यहाँ पर नई भर्ती दी जाएगी। अगर स्थिति सामान्य रहता है जिस अकॉर्डिंग अभी स्थिति है तो बिल्कुल यहाँ पर physical ले लेना चाहिए। जो भी छात्र यहाँ पर है, छात्र भी यही चाह रहे हैं कि physical ले लिया जाए और जल्द से जल्द इसका रिजल्ट दे करके भर्ती प्रक्रिया को कंप्लीट कर दिया जाए। आप देखिएगा केंद्र सरकार का तो आज भी यूपीएससी का मेंस एग्जाम है, तो बाकी अन्य परीक्षाओं का भी अभी डेट नहीं स्थगित किया गया है। सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए अन्य परीक्षा भी ली जा रही है, अन्य राज्य सरकार की ओर से या फिर केंद्र सरकार का हो गया, अन्य एग्जाम भी लिया जा रहा है। तो कोई भी यहाँ पर परीक्षा को स्थगित नहीं के बराबर किया जा रहा है। तो अभी स्थिति कंट्रोल में है। अगर स्थिति कंट्रोल में रहता है तो एग्जाम ये सब सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए ले लेना चाहिए। अगर स्थिति खराब होते तभी यहाँ पर पोस्टपोन करना चाहिए। तो आप लोग अगर Bihar Police चौरासी सौ पंद्रह physical का वेट कर रहे हैं तो जी जान लगाकर अभी आप physical का तैयारी अच्छे से कर लीजिए। अगर 28 जनवरी से लिया जाएगा और आपके मन में ये रहेगा कि physical यहाँ पर स्थगित होगा तो फिर कुछ ही समय बचेगा और आप physical में अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पाइएगा, फिर आपका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। क्योंकि फाइनल मेरिट जो बनना है physical के अकॉर्डिंग है, टोटल एक सौ अंक के अकॉर्डिंग। तो अगर आप अच्छे से अभी तैयारी कर लीजिएगा तो तीन चार महीने के बाद यानी मई में आपकी नौकरी हो जाएगी, कंप्लीट यहाँ पर हो जाएगा। और जो भी यहाँ पर नई भर्ती है तो नई भर्ती जो है पुरानी पर ही डिपेंड है। चौरासी सौ पंद्रह का physical ले लिया जाएगा तो मार्च में कंप्लीट हो जाएगा। तो जैसे ही physical कंप्लीट होगा तुरंत यहाँ पर नई भर्ती भी दे दी जाएगी। और फिर जो चौरासी सौ पंद्रह वाले हैं इसका मई जून में ज्वाइनिंग पर फिर ज्वाइनिंग करवाया जाएगा, फिर जुलाई अगस्त से ट्रेनिंग भी शुरू कर दिया जाएगा। और जो पुराने हैं ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी वाले उसका भी ट्रेनिंग तब तक कंप्लीट हो जाएगा। तो यानी एक शेड्यूल में सब कुछ यहाँ पर दिया जाएगा। और अगर यहाँ पर चौरासी सौ पंद्रह का physical पोस्टपोन होता है तो नई भर्ती जो है उसमें भी आप लोगों को देरी देखने को मिल सकता है। तो अभी का यही है कि सरकार की ओर से कोई रोक नहीं लगाया गया है तो physical आयोजन करवाया जाएगा। सी एस पी सी भी यही चाहेगा कि जल्द से जल्द इस भर्ती को कंप्लीट कर दे। बाकी आप देखिए आगे क्या होता है। स्थिति सामान्य होने के अगर स्थिति सही रहता है तो physical ले लिया जाएगा। और fireman अन्य पोस्ट का जो एग्जाम निर्धारित है, बीपीएससी की बात करें तो सीडीपीओ का, तो एक सप्ताह पहले आप लोगों को अपडेट दिए थे कि सीडीपीओ की परीक्षा जो है बहुत कम चांस है कि 6 फरवरी को होगी। तो अभी भी यही चांस है कि 6 फरवरी को नहीं लिया जाएगा। जब तक ऑफिशियल नोटिस नहीं आता आप लोगों को तैयारी करते रहना है। और बीपीएससी।
को भी अगर सीडीपीओ का परीक्षा छः फरवरी को नहीं लेना है तो ऑफिशियल नोटिस जारी करके जल्द से जल्द बता देना चाहिए, जिससे स्टूडेंट परेशान ना हो। और अन्य परीक्षाओं का डेट निर्धारित है, फायरमैन का भी डेट निर्धारित है सत्ताईस मार्च। तो फायरमैन का बहुत लास्ट में अभी तीन महीने बाद परीक्षा है तो बिल्कुल यह समय पर ले ली जाएगी। अगर स्थिति बहुत ज़्यादा खराब नहीं रहता है तो आप लोग अगर फायरमैन का फॉर्म भरे हैं तो अच्छे से तैयारी में लगे रहिए। और इसके अलावा excise constable का भी डेट निर्धारित है सत्ताईस फरवरी को। तो अगर Bihar Police कांस्टेबल चौरासी सौ पंद्रह का physical लिया जाता है तो ये सब परीक्षा भी ले ली जाएगी। गवर्नमेंट की ओर से कोई रोक नहीं है, होम सेंटर ही दिया जाएगा, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए ले लिया जाएगा। अगर दसवीं बारहवीं का जब बोर्ड एग्जाम होगा तो ये सभी परीक्षा ली जाएगी। तो बोर्ड एग्जाम अन्य परीक्षाओं पर सरकार की ओर से कोई रोक नहीं लगाया गया, तो एक एक करके सभी परीक्षा आप लोगों को देखने को मिलेगा। आपके मन में ये डाउट होगा कि अभी फॉरेस्ट गार्ड का डेट स्थगित किया गया, तो फॉरेस्ट गार्ड का डेट इसलिए स्थगित किया गया, फॉरेस्टर फॉरेस्ट गार्ड का इसका जो physical का आयोजन किया जाता है संजय गांधी जैविक उद्यान पटना में, पटना चिड़ियाघर में आयोजन किया जाता है और जू को सरकार की ओर से बंद कर दिया गया। तो जब बंद है तो physical होगा कहाँ पर, इस कारण से यहाँ पर स्थगित किया गया। अगर ऐसा रहता चौरासी सौ पंद्रह का physical नहीं लेना रहता तो उसी दिन उसका भी नोटिस जारी कर दिया जाता। तो सी एस बी सी भी अभी यह स्थिति पर देख रहा है कि अगर स्थिति सामान्य रहेगा तो हम ले लेंगे, अगर बहुत ज़्यादा ख़राब होता है तो नहीं ले पाएंगे, तो ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिस दी जाएगी। तो इसलिए आप लोग अच्छे से तैयारी में लगिए। अभी जी जान से आपको physical का अच्छे से तैयारी कर लेना है। अगर आपको कोई ये कहता है कि physical नहीं लिया जाएगा चौरासी सौ पंद्रह का, तो इन सभी बातों पर आपको बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना। अभी आपके पास सीमित समय है, बीस दिन का समय बचा हुआ, अच्छे से आप physical पर फोकस कीजिए। अगर physical पोस्टपोन भी होता है, दो ढाई महीना बाद आपको फिर से physical देना है, ऐसा तो है नहीं कि बिना physical का पास हो जाइएगा। तो इसलिए आप लोगों को अच्छे से तैयारी कर लेना है और आप जो भी पोस्ट के लिए फॉर्म भरे एग्जाम देने वाले हैं तो एग्जाम पर भी आप लोगों को लगे रहना है। तो अगर इसी तरह का स्थिति रहता है तो सभी परीक्षा बिल्कुल समय से ले ली जाएगी।